नमस्कार दोस्तों, Mukesh sahu classes चैनल पर आपका स्वागत है। लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, उसके बाद आपको बेल आइकन दिखेगा, उसे दबा दीजिए ताकि सभी वीडियो की जानकारी सही समय पर प्राप्त कर सकें बिल्कुल फ्री में। आप लोगों के लिए नई जानकारी है, न्यू वैकेंसी छत्तीसगढ़ में निकली है, जिसमें जीडीएस के विभिन्न पद हैं, जिसमें branch post master BPM, assistant branch post master A BPM और डाक सेवक, ये तीन प्रकार के पद होते हैं जीडीएस के अंतर्गत। जीडीएस का मतलब होता है ग्रामीण डाक सेवक, इसके अंतर्गत होते हैं ये तीन पद। और आगे इसमें बताया गया है कि आप देख सकते हैं इसमें पूरा डिफाइन किया हुआ है इनको, पोस्ट को तीन प्रकार का पद आएगा। और ये होता है जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक। इसके लिए आपकी आयु होनी चाहिए और क्या इसमें आपको सैलरी मिलेगी वो भी बता दिया गया है। बीपीएम को मतलब ब्रांच पोस्ट मास्टर जो होता है उसको बारह हज़ार और वर्किंग के आधार पर इसको दिया जाता है बारह हज़ार से चौदह हज़ार पाँच सौ और असिस्टेंट बीपीएम या डाक सेवक को दस हज़ार से लेकर बारह हज़ार तक मिलेगा उनके वर्क आवर्स के आधार पर। एलिजिबिलिटी इसमें ये है अट्ठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष तक, जिसमें जो रिलैक्सेशन होता है कैटेगरी वाइज और अदर वो सब भी लागू होगा अलग अलग। पंद्रह दस दो हज़ार उन्नीस को चालीस से अधिक नहीं होना चाहिए जनरल के लिए। और आगे इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसका जो है वो है टेंथ लेवल, दसवीं का जो सर्टिफिकेट एग्जाम है वो पास होना चाहिए बस, उससे अधिक अगर है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, सिर्फ दसवीं के आधार पर ये मेरिट लिस्ट बनेगा। Compulsory knowledge of local language, local language का कंपलसरी नॉलेज होना चाहिए। छत्तीसगढ़ का जो लोकल लैंग्वेज है हिंदी, उसकी कंप्लीट मतलब कंपलसरी नॉलेज होना चाहिए। और आगे इसमें ये बताया गया है बेसिक कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए, जिसका सर्टिफिकेट आपको मांगा जा सकता है। इसमें लिखा हुआ है कि बेसिक कंप्यूटर नॉलेज का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। रेसिडेंस के बारे में लिखा गया है, जहां आप काम करने जाएंगे वहां आपको व्यवस्था करनी होगी, पोस्ट ऑफिस जहां आप वगैरह आप और जो काम करेंगे उसके लिए आपको खुद व्यवस्था करनी होगी और कुछ बॉन्ड भी इसमें आपको जमा करना होगा, वो सब आपकी जिम्मेदारी होगी। आगे इसमें नॉलेज ऑफ साइकिलिंग, साइकिल चलाना अनिवार्य रहेगा, साइकिल चलाना आना चाहिए, ये इसमें कंपलसरी है। और इसमें आगे बताया गया है कि प्रक्रिया किस प्रकार की होगी सिलेक्शन की, वो प्रक्रिया होगी। इसमें देखिए हैंडीकैप के लिए क्या-क्या अलाउड है वो भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है। साइकिल नहीं चला सकते तो स्कूटर या मोटरसाइकिल भी अलाउड है, उसको आप उसके लिए आपको अलग से कुछ सबमिट करना होगा। और आगे इसमें बताया गया है कि option for applying on GDS post, a candidate can apply for maximum of 20 post all over India per cycle of online engagement. 20 Post के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ 20 वहाँ सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि गांव का नाम दिया हुआ है तो 20 गांव का आप नाम, नाम सेलेक्ट कर पाएंगे और सिर्फ उस 20 गांव के लिए ही आपको काउंट किया जाएगा, बाकी जगह ऑल ओवर छत्तीसगढ़ में काउंट नहीं किया जाएगा। सिर्फ 20 गांव आपको चुनना है। 20 गांव का मतलब 20 पोस्ट, 20 पद के लिए आपको चुनना है और सिर्फ वहीं आप काउंट होंगे। इसका मतलब यह है कि बाई चांस या बाई लक आपसे कम वाला किसी और जगह अप्लाई किया है उसका भी लग सकता है, क्योंकि आपने वहाँ अप्लाई नहीं किया है। तो ये उस 20 पोस्ट पे निर्भर करेगा आपका सिलेक्शन सिर्फ। और आगे इसमें सिलेक्शन क्राइटेरिया जो है टेंथ मार्कशीट के आधार पर जो आपका परसेंटेज है उसके आधार पर ही सिलेक्शन होगा। और आपके मार्कशीट में परसेंटेज नहीं दिया है, ग्रेड दिया है, तो आपको परसेंटेज निकाल कर वहाँ मेंशन करना होगा, क्योंकि उसी के आधार पर ऑटोमेटिक जनरेटेड जो लिस्ट बनेगा कंप्यूटर के द्वारा वहाँ से सिलेक्शन लिस्ट निकल जाएगा। और हायर एजुकेशन का कोई वैल्यू नहीं है, 10वीं के आधार पर ही इसमें सिलेक्शन किया जाएगा। ये ऑल इंडिया लेवल का है जिसमें कहीं से भी कोई भी अप्लाई कर सकता है। तो ये आप देख सकते हैं, ये था नोटिफिकेशन। और इसके लिए आपको मैं बता देता हूँ, एक मिनट, फीस जो होगा वो सौ रुपये का होगा और ये आपको पोस्ट ऑफिस के माध्यम से पे करना होगा और रिसिप्ट लेना होगा। रिसिप्ट में आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिलेगा, उसका उपयोग करना होगा ऑनलाइन फॉर्म फिलअप के समय। और इसमें जो लास्ट डेट है न्यूज़ में आया है 21 नवंबर है, तो आप उसको कंफर्म कर लें। और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर के ऑनलाइन पेमेंट नहीं होगा, पोस्ट माध्यम, पोस्ट ऑफिस के माध्यम से पेमेंट होगा, तो इससे ध्यान रखिए। आप देख सकते हैं ये वेबसाइट का यहाँ एड्रेस दिया है, वहाँ जाके आप ऑनलाइन पे एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं और सारी जानकारी वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।